नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की कल से जो है काउंसलिंग आप सभी की स्टार्ट होने वाली है और इसमें आपको सभी पचहत्तर ज़िलों का ऑप्शन भरना है इस बार। दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी समस्या दुविधा आप सबके सामने ये आ रही है कि कौन से ज़िलों को वरीयता हम पहले दें, जिनके कम गुणांक है उन्हें ही ज़्यादा दिक्कत हो रही होगी इस चीज़ में। ज़्यादा गुणांक वाले तो अपने होम जनपद को और आसपास के जनपद को वरीयता सूची में पहले स्थान पर शुरू के क्रम में दे सकते हैं, बाद में सभी पचहत्तर जिलों को भरना है। तो दोस्तों, बिल्कुल आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपके पूरे शंका का समाधान होगा। इसके अलावा दोस्तों, सेफ गुणांक क्या रहने वाला है, मैंने एक सर्वे लिया है। इस सर्वे में 70 plus, 68 plus, 65 plus, 63 plus और 60 प्लस इतना डेटा इसमें तैयार किया है। तो मैं आपको एक एक करके पूरा डेटा बताऊंगा और सबसे फाइनली आपको सेफ गुणांक बताऊंगा, जिसके बाद आप बड़े आसानी से जिला क्रम जिला सूची भर सकते हैं कल की काउंसलिंग में। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। इसमें एक बात और भी दोस्तों, जो अड़सठ पाँच सौ वाले हैं, ये प्रश्न पूछा जा रहा है लगातार, क्या वे भी काउंसलिंग में भाग लेंगे? देखिए दोस्तों, एनओसी की बात बिल्कुल क्लियर कह दी गई है, बिना एनओसी के जो भी पहले से कहीं है ज्वाइनिंग पे, उनको विदाउट एनओसी यहाँ पर भाग लेने नहीं दिया जाएगा। लेकिन अड़सठ पाँच सौ के संबंध में कोई भी स्पष्ट नहीं कहा गया है कि वे भाग लेंगे या फिर नहीं लेंगे। इसके अलावा जो उनकी बाईस हज़ार सीटें खाली हैं अड़सठ पाँच सौ वाले में, तो उन्हें भी इसमें शामिल करने की मांग की जा रही है। ट्विटर अभियान पे लगातार ये जोर पे चल रहा है कि जब तक काउंसलिंग आपकी हो पूरी पूरी, उसके पहले पहले तक ये सारे पद ऐड हो जाएं। तो इससे क्या होगा, सभी लोगों का सिलेक्शन हो सकता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं ऑलरेडी चालीस हज़ार और प्लस समथिंग कुछ और भी हो सकते हैं, दस से पंद्रह हज़ार जो इस काउंसलिंग में भाग नहीं लेने वाले हैं। तो लगभग आपके एक लाख से कम पद रहने वाले हैं, नब्बे के नब्बे हज़ार के आसपास आपके पद रहने वाले हैं। इस वजह से सभी का सिलेक्शन हो सकता है अगर ये बाईस हज़ार पद ऐड हो जाते हैं तो। तो दोस्तों बिल्कुल ऐड होना चाहिए, आप लोग मांग करिए ट्विटर पे, जहाँ पर भी आप देख लीजिए, तो उसको आप ज़्यादा से ज़्यादा रीट्वीट करिए जिससे कि वे पद ऐड हो सकें। तो आइए शुरू करते हैं। ये देख लीजिए, विज्ञप्ति बहुत पहले ही जारी कर दी गई थी कार्यालय सचिव की तरफ से। इसमें आप देख पा रहे होंगे, शासनादेश संख्या इसके अनुक्रम में उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए आयोजित सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 में उत्तीर्ण एक लाख छियालीस हज़ार साठ अभ्यर्थियों में से जनपदवार निर्धारित पदों की संख्या जो घट या बढ़ भी सकती है, पर चयन नियुक्ति हेतु उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी अद्यतन संशोधित में उल्लिखित प्राविधानों और वांछित शैक्षिक प्रशिक्षण अर्हताधारी अभ्यर्थियों से जनपद आवंटन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। ऑनलाइन आवेदन जो है आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर UP basic edu board dot G O V dot in पर जाकर के अट्ठारह तारीख से दोपहर से और ये आपका छः छः दो हज़ार बीस शायद छः बजे तक उपलब्ध रहेगा। अभ्यर्थी द्वारा दिनांक अट्ठारह पाँच दो हज़ार बीस के अपराह्न से दिनांक छब्बीस पाँच दो हज़ार बीस की रात्रि बारह बजे तक निर्धारित वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जाएगा। यानी ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की जो तिथि है अट्ठारह से लेकर के छब्बीस मई तक है। अभ्यर्थी को उनहत्तर हज़ार शिक्षक सहायक अध्यापकों की भर्ती हेतु आयोजित भर्ती परीक्षा के लिए निर्गत किया गया अनुक्रमांक, जन्मतिथि, मोबाइल संख्या को निर्धारित वेबसाइट पर भरना होगा, जिसके उपरांत अभ्यर्थी के उक्त मोबाइल पर ओटीपी प्राप्त होगा, जिसे भरने के बाद ही आवेदन पत्र में वांछित प्रविष्टियों को पूर्ण कर सकेगा। विशेष रूप से उल्लेखनीय है कि सहायक अध्यापक पद पर नियुक्ति हेतु अभ्यर्थी को भर्ती परीक्षा हेतु भरे गए आवेदन पत्र की प्रविष्टियाँ प्रदर्शित हो जाएँगी, जिसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों, काफ़ी सोच समझ के आप लोग प्रविष्टियाँ जो भी भरने हैं उनको भरिएगा, क्योंकि बाद में फिर संशोधन का मौका नहीं मिलने वाला है। उक्त के अतिरिक्त अन्य वांछित प्रविष्टियों को अभ्यर्थियों द्वारा भरते हुए आवेदन पत्र को पूर्ण करना होगा। एक बार आवेदन पत्र पूर्ण करने के उपरांत उसमें किसी भी प्रकार का संशोधन नहीं किया जा सकेगा। तो ये काफ़ी ज़रूरी चीज़ है आप सभी के लिए, इसको ध्यान दीजिएगा। उपर्युक्त सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जाएगा और उसमें सभी प्रदेश के 75 जनपदों का विकल्प अपनी इच्छा अनुसार वरीयता क्रम में आप भर भरेंगे और इसको भरा जाना अनिवार्य भी है। वह अपने भारांक, गुणांक एवं वरीयता तथा जनपद हेतु निर्धारित वर्गवार, श्रेणीवार रिक्तियों के अनुरूप आवंटित जनपद में तीन छः दो हज़ार बीस से छः छः दो हज़ार बीस के मध्य आयोजित काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकेगा। काउंसलिंग में प्रतिभाग करने का मतलब ये नहीं होगा कि वह नियुक्ति हेतु पात्र है। वांछित अनिवार्य शैक्षिक प्रशिक्षण योग्यताओं, वर्ग श्रेणी के सत्यापनोपरांत अर्ह पाए गए जाने पर अभ्यर्थी को उनके आवंटित जनपद में नियुक्ति प्रदान की जाएगी। तो दोस्तों, ये पूरी न्यूज़ आपने देख ली होगी और इसमें मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक बार थोड़ा सा देख लीजिए कितने रिक्त पद हैं किन जिलों में। दोस्तों, क्या हुआ था पिछली बार अड़सठ पाँच सौ वाले में जिन जिलों का कट ऑफ कम रहता है वहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा चला गया था, क्योंकि सभी लोग उधर ही भागते हैं जहाँ पे कम होता है कट ऑफ, इस वजह से वहाँ कट ऑफ ज़्यादा चला गया। बहुत लोगों के अच्छे गुणांक होने के बावजूद भी उन्हें जिला नहीं मिल सका, होम डिस्ट्रिक्ट नहीं मिल सका था। तो आप लोग से मैं यही कहूँगा, जिनके भी सेफ जोन में हैं, अगर आप, मैं आपको सेफ गुणांक बताने वाला हूँ, तो आप लोग जो अपने जनपद या आसपास के जनपद है उनको ही पहले प्रेफरेंस में भरने का प्रयास करें। अदरवाइज आपको मैं बताने वाला हूँ किन जिलों का कट ऑफ कम रहता है, आप उन्हें भी वरीयता क्रम में ऊपर स्थान दे सकते हैं। तो ये देख लीजिए, प्रेषक आनंद कुमार सिंह, विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन, उनहत्तर हज़ार नियुक्ति के संबंध में।
उपर्युक्त जो भी है पत्रांक संख्या, इसमें पंद्रह पाँच सचिव बेसिक ये आपका नोटिफिकेशन कल रात को ही आ गया था कि इसमें उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक के पदों पर भर्ती प्रक्रिया प्रारंभ करने हेतु अनुमति प्रदान किए जाने का अनुरोध किया गया है। इस संबंध में यह मुझे कहने का निर्देश हुआ है कि उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक के उनहत्तर हज़ार पदों पर उत्तर प्रदेश शिक्षा अध्यापक सेवा नियमावली इक्यासी और संशोधित नियमावली दो हज़ार सत्रह एवं समय समय पर संशोधित शासनादेशों में उल्लेखित प्रावधानों के अनुसार भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ करने की अनुमति दी जाती है। इसमें देखिए दोस्तों, जो मेरठ जनपद है, एक एक जनपद का देखेंगे हम। मेरठ जनपद है, इसमें 130 खाली पद है, बागपत में 100, बुलंदशहर में 840। तो मेरठ बागपत में तो कट ऑफ ज़्यादा रहता है आपका, हमेशा आप सभी को पता होगा। गाजियाबाद तो बिल्कुल भरना ही नहीं है, हापुड़ में भी देख पा रहे होंगे आप, गौतम बुद्ध नगर, आगरा में, इन सभी जिलों में कट ऑफ ज़्यादा रहती है, भले ही वैकेंसी ज़्यादा हो या ना हो। कासगंज में आप दे सकते हैं, हाथरस हो गया, बरेली हो गया, बदायूं हो गया, पीलीभीत में पदों की संख्या कम रहने के बाद भी वहाँ पर कट ऑफ कम जाता है। शाहजहाँपुर भी आप भर सकते हैं। इसके अलावा प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ में भी कट ऑफ ज़्यादा रहेगी क्योंकि कट ऑफ प्रतापगढ़ के जो आसपास के ज़िले हैं वहाँ पे ज़्यादा अभ्यर्थी यहाँ फॉर्म भरते हैं, इस वजह से यहाँ पर कट ऑफ ज़्यादा ही रहती है। जौनपुर में देखिए पदों की संख्या काफ़ी अधिक है, गाजीपुर में भी। तो यहाँ पर मैं तो यही कहूँगा जो इन जिलों के अभ्यर्थी जिनके गुणांक ठीक ठाक हो, आप लोग अपने होम डिस्ट्रिक्ट को ही पहले वरीयता क्रम में भरें। इसी तरह से मिर्ज़ापुर वाले भी हरदोई और सीतापुर, सीतापुर में कट ऑफ देखिए पिछली बार ज़्यादा गया था, ज़्यादा अभ्यर्थी वहाँ भरने वाले होते हैं। सीतापुर में लखनऊ और आसपास के जो क्षेत्र है कानपुर का, ये लोग सभी लोग सीतापुर का ही ऑप्शन डालेंगे जहाँ तक मुझे उम्मीद है, क्योंकि आपको यही सेफ लग भी रहा होगा क्योंकि यहाँ पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है। लखीमपुर खीरी ये सभी के लिए काफ़ी प्रेफरेंस वाला होता है, जो इनके आसपास के ज़िले वाले हैं और जो दूर के ज़िले वाले होते हैं उन, उन्हें भी ये लखीमपुर खीरी का कट ऑफ कम रहता है, इस वजह से लखीमपुर खीरी को पहले वरीयता क्रम में डालना चाहेंगे। इसी तरह से देवरिया कुशीनगर, लखीमपुर खीरी, देवरिया कुशीनगर, ये कुछ चार पाँच ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर कट ऑफ कम रहने की उम्मीद है दोस्तों। तो आप लोग बिल्कुल इन्हें अपने कम से कम टॉप टेन में वरीयता क्रम में ज़रूर स्थान दें, ताकि कम से कम अगर आपका होम जनपद और गृह जनपद के आसपास के जनपद अगर न भी मिल पाए तो कम से कम ये जनपद आपका सेफ हो जाए, आपका सिलेक्शन। और आप अपने घर से होम जनपद से दूरी के हिसाब से भी देख सकते हैं। इसी तरह से कुछ और दो तीन ज़िले हैं जिसमें आपका महाराजगंज हो गया, बस्ती हो गया, सिद्धार्थनगर हो गया, बांदा हो गया। बांदा में थोड़ी सी कट ऑफ ज़्यादा रह सकती है। बाराबंकी, सुल्तानपुर, इन जगहों पे कट ऑफ कम नहीं जाएगी, वैकेंसी ज़्यादा होने के बाद भी बिजनौर, रामपुर, इन सबों पे सभी जगहों पे कट ऑफ कम नहीं रहती है, कट ऑफ यहाँ पर ज़्यादा ही रहती है। कन्नौज, आजमगढ़, फर्रुखाबाद, बलिया, इन जिलों वाले जो भी अभ्यर्थी हैं तो आप लोगों की ज़िले का कट ऑफ ज़्यादा ही रहता है हर बार, तो इस बार भी ज़्यादा ही रहने की उम्मीद है। तो आप लोग अपने आसपास के ज़िलों के या फिर होम जनपद को टॉप टेन में ज़रूर रखिए, मैं यही कहूँगा। बाकी आप लोगों को जैसे भी सूटेबल लगे तो एक बार आप सेफ गुणांक देख लीजिए जल्दी से। ये देख लीजिए, नियुक्ति मिलना ज़रूरी नहीं है, यानी काउंसलिंग में जो भाग लेंगे ज़रूरी नहीं कि सभी को नियुक्ति पत्र मिली जाए, और हर अभ्यर्थी को जो है पचहत्तर जिलों का विकल्प देना होगा। और सरकारी पदों में कार्यरत शिक्षकों को काउंसलिंग के लिए एनओसी यानी अनुमति लेना भी अनिवार्य होगा। इससे अच्छे गुणांक वालों को जिला आवंटन करने में सहूलियत मिलेगी और पहले से कार्यरत को दोबारा चयन से रोका जा सकेगा। पाँच जिलों में दो हज़ार से अधिक पद हैं। तो दोस्तों इन पाँच जिलों को आप अपने वरीयता क्रम में टॉप टेन में ज़रूर स्थान दें। इस इनमें से कोई भी एक जिला, दो जिले या अगर आपके गृह जनपद के आसपास के ज़िले हों तो आप इन पाँचों जनपदों को स्थान दे सकते हैं, जिसमें आप देख पा रहे होंगे सीतापुर, हरदोई, जौनपुर, कुशीनगर, बदायूं, लखीमपुर खीरी, गाजीपुर, बलिया, आजमगढ़, कन्नौज। इन सभी जगहों पे जो गृह जनपद वाले हैं आप लोग ज़रूर इन जिलों को पहले वरीयता क्रम में स्थान दें, तो काफ़ी चांसेस हैं कि आपको वो ज़िले मिल जाएं। क्योंकि आपने देखा होगा अड़सठ पाँच सौ वाले में बहुत लोगों को जिला गृह जनपद न मिलने की वजह से उन लोगों ने वापस से यहाँ पे फॉर्म भर दिया है और हो सकता है वो लोग भी काउंसलिंग कराएं, तो इससे आप लोगों के लिए दिक्कतें बढ़ सकती हैं। सहायक अध्यापक भर्ती के लिए जो है कल से आपके आवेदन प्रारंभ हो जाएंगे। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं सभी कैटेगरी के लिए अनुमानित cut off, general OBC, SC ST, freedom fighter, physically handicapped, ex serviceman, सभी के लिए बताऊंगा मैं आप सभी को। काफ़ी सर्वे के बाद की डेटा है ये। इसमें दोस्तों जो 70 प्लस वाले हैं ये लोग लगभग लगभग 19 से 20 प्रतिशत के आसपास आ रहे हैं। तो ये ऐसे लोग हैं जो मेरिटोरियस है, सभी कैटेगरी में है। तो ये लोग जनरल की सीटों पर फाइट कर सकते हैं और जनरल की सीट थोड़ी बहुत ले जाएंगे। फिर भी दोस्तों जनरल वालों को भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। गृह जनपद को ही आप प्राथमिकता दें। जिला वरीयता सूची में नज़दीक के जनपदों को प्रेफरेंस अवश्य दें। जिला वरीयता सूची में सभी पचहत्तर जनपद भरने हैं। इस बार आपको लो गुणांक वाले जिलों का कट ऑफ इस बार हो सकता है ज़्यादा चला जाए, क्योंकि सभी लोग उधर ही भागते हैं। इसलिए दोस्तों मैं फिर से कह रहा हूँ, आप लोग गृह जनपद और आसपास के जनपद को टॉप टेन में ज़रूर रखें। उसके बाद भी बाकी के जनपद आपको भरने ही भरने हैं। अगर आपको ये जनपद नहीं भी मिल पाते हैं कम गुणांक होने होने की वजह से, तो भी आपको कोई ना कोई जनपद आपको आवंटित हो ही जाएगा। तो आप लोग अपने घर से दूरी के हिसाब से इस तरह से पचहत्तर जिलों का ऑप्शन भरने की कोशिश करेंगे। तो ये लिस्ट आप लोग बड़े आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आगे आप सभी जानते हैं अंतर जनपदीय स्थानांतरण इस बार नहीं मिलेगा। इसलिए गृह जनपद पास के जनपदों को वरीयता दीजिए। भर्ती प्रक्रिया बहुत जल्द आपकी पूरी होगी। ऐसा ग्यारह बजे भी शिक्षा मंत्री जो सतीश चंद्र द्विवेदी जी हैं लाइव आने वाले हैं और ये भर्ती प्रक्रिया जल्द से जल्द पूरी कराने की कोशिश में, चाहे जो भी हो, सुप्रीम कोर्ट में मामला हो शिक्षा मित्र का या फिर आंसर की जो विवादित प्रश्न है लखनऊ खंडपीठ में मामला हो, कुछ भी हो, लेकिन आपकी भर्ती पूरी होगी बहुत जल्द। ये सरकार की कोशिश है।
अब दोस्तों हम शुरू करते हैं यहाँ पर यू आर जनरल कैटेगरी की सबसे पहले कट ऑफ के बारे में। दोस्तों कोई कुछ भी गए, लेकिन मेरे हिसाब से यही कट ऑफ अनुमानित है पूरी तरह से कि जनरल कैटेगरी की जो कट ऑफ होगी छाछठ से लेकर के अड़सठ। अगर आप इसके बीच में हैं तो आप पूरी तरह से सेफ अपने आप को मान सकते हैं। फिर भी आप अभी जो है ऑरेंज जोन में हैं, पूरी तरह से आप ग्रीन जोन में नहीं हैं। अगर आप 68 प्लस हैं तो बिल्कुल आप लोग निश्चिंत हो सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, यही पूरी पूरी संभावना बन रही है जो सर्वे के बाद का डेटा है दोस्तों, छाछठ से लेकर के अड़सठ। और अगर अड़सठ प्लस है तो आप लोगों को बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग गृह जनपद का ऑप्शन बिल्कुल आप लोग वरीयता क्रम में ऊपर स्थान दे सकते हैं और आसपास के जनपदों को। अब बात कर लेते हैं ओबीसी कैटेगरी में। तो ओबीसी कैटेगरी में भी ज़्यादा नहीं गुणांक कम जाएगा क्योंकि उसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा है वैकेंसी की तुलना में। कुछ स्टूडेंट्स अगर जनरल की सीटों पर फाइट करते हैं तो भी उनके अपने कैटेगरीज में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल सकता है। ये आपका सेफ जोन पैंसठ से लेकर के सड़सठ के मध्य रह सकता है। और मैं तो यही कहूँगा कि इसमें जो सड़सठ प्लस वाले हैं वही पूरी तरह से सेफ हैं। बाकी जो पैंसठ से लेकर के सड़सठ के बीच में है, आप लोग लो गुणांक वाले ज़िलों को वरीयता सूची में ऊपर रखने का प्रयास करें। बाकी होम जनपद को भी आप टॉप टेन में स्थान दे सकते हैं। तो इस तरह से आपका जो गुणांक है पैंसठ से लेकर के सड़सठ के मध्य रह सकता है। और अगर सड़सठ प्लस प्लस है आप तो आप पूरी तरह से अपने आप को सेफ मान सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं एससी कैटेगरी में। दोस्तों एससी कैटेगरी में इस 62 को आप 60 को आप 62 कर दीजिए और 62 को आप 64 कर दीजिए और यहाँ पर 64 कर दीजिए। देखिए दोस्तों, आप लोग भले आपकी वैकेंसी और आपके जो पास स्टूडेंट्स हैं उसको अगर हम बिल्कुल सापेक्ष उसको अगर मानते हुए भी अगर हम देखें तो भी थोड़ी बहुत कट ऑफ आपकी ज़्यादा रह सकती है इस बार पिछली बार की तुलना में। इसलिए मुझे लग रहा है जो सर्वे का डेटा मिला है उसमें कैटेगरी वाइज भी मैंने काफ़ी लोगों से विस्तृत चर्चा की है, तो उसके हिसाब से बासठ से लेकर के चौंसठ के मध्य ये आपका सेफ गुणांक रह सकता है। अगर अगर आप सिक्सटी फोर प्लस हैं, सिक्सटी फोर प्लस हैं तो आप अपने आप को सेफ मान सकते हैं। तो दोस्तों आप लोग सेफ गुणांक को देखते हुए ही अपने सेफ ज़िलों का चयन करें, मैं आप सभी से यही कहूँगा। बाकी जो अदर कैटेगरीज हैं आप सभी लोग सेफ हैं, आप सभी लोग अपने गृह जनपद को और आसपास के जनपद को ही भरें टॉप टेन में, तो इससे आप लोगों को पूरी पूरी संभावना है, क्या सौ प्रतिशत संभावना है कि आप लोगों को आपका मनपसंद जिला मिल जाएगा। तो आप लोगों को तो बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों आगे कोई भी अपडेट होगी आप लोग कल से काउंसलिंग स्टार्ट कर दीजिए। आप सभी लोगों को नियुक्ति पत्र मिलने की अग्रिम शुभकामना और वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल में नए हो या फिर अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो आप लोग चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।